तो दोस्तो आज हम जानेंगे बिहार राज्ये के खूपसूरत सहर भागलपुर के बारे में तो दोस्तो इस वीडियो को अंध तक जरूर देखिएगा क्योंकि इस वीडियो में हम जानेंगे भागलपुर सहर के बारे में कुछ दिल्चस्प बाते हैं तो आईए फिर चलते हैं भागलपूर के एक सांदार सफर में भागलपूर जिसे दस सिल्क सिटी के नाम से भी जाना जाता है ये सहर बिहार राज्ये का एक काफी अनोखा सहर है जो पटना के बाद बिहार का दूसरा सबसे बड़ा नगर कहलाता है अपने कई तरह के एतिहासिक स्थलो और यहां के खान पान के लिए जाना जाता है तथा पुरानों और महाभारत में इस शेत्र को अंग प्रदेश का हिस्सा माना गया है भागलपूर के निकट इस्तित चमपा नगर को महान राजा कर्ण की राजधानी मानी जाती रही है वहीं भागलपूर जिला बिहार के मुंगेर, खगडिया, माधेपूर, पुर्निया, कटिहार और बाका जिले से घिरा है भागलपूर जिला में कुल तीन अनुमंडल है भागलपूर सदर, कहल गाउं और नो गच्छिया इसके अलावा भागलपूर सहर जनसंख्या के हिसाब से बिहार का तीसरा सबसे बड़ा सहर है जो पूरे भागलपूर डिविजन का मुख्याले भी है यदि हम 2011 सेंसस की माने तो इस सहर की कुल जनसंख्या 4,010,000 निवासियों की है जिसमें कि यहां प्रती वर्ग किलोमेटर में लगभग 14,000 लोग रहते हैं भागलपूर सहर वर्तमान समय में पॉलिटिकल, कॉमर्सियल और एजुकेशनल छेतर में काफी तेजगती से आगे बढ़ रहा है वहीं इस सहर को भारत में बनने वाले स्मार्ट सिटी मिसन के तहद भी चुना गया है जिसके अंतरगत सहर के इंफ्रा स्टक्चर को अपग्रेट करने की योजना है भागलपूर जिले से गंगा नदी होकर गुजरती है जिस वज़े से यहां के मैदानी इलाके बहुती उपजाव हैं तथा यहां के मुखे फसलों में चावल, गेहु, मक्का, जोव और तिलहन सामिल हैं वहीं यहां बहने वाली गंगा नदी भारत के राश्ट्रिये जलिये पसू डॉल्फिन का घर है जहां पर मीठे पानी की डॉल्फिन मचली पाई जाती है भागलपूर जिले में बोले जाने वाली भासाएं और यहां का खान पान तो भागलपूर जिले की जो मुख्य और आधिकारिक भासा है वो हिंदी है तथा इसके अतरिक्त यहां पर अंगी का मैथली और उर्दू भासा का भी चलन है वहीं अगर बात की जाए भागलपूर जिले के खान पान की तो यह जिला खान पान के मामले में बिहार के बाकी जिलों से काफी अनोखा है भागलपूर सहर के स्ट्रीट फूड में कचोड़ी सबजी लिट्टी चोखा जलेबी समोसा और यहां का चाट फुचका परमुख है भागलपूर म्यूजियम महारिसी माही मंदिर और यहां के दास ड्रिफ्ट वूड पार्क और संग्रहाले जैसी जगों पर घूम सकते हैं